जिन लोगों का जन्मदिन सत्रह March को है उन्हें हम सबकी तरफ से जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला वर्ष आपकी आर्थिक स्थिति के लिए उत्तम रहेगा। करियर और स्थान में आपके परिवर्तन हो सकता है। अगर आप अविवाहित हैं तो अविवाहितों का विवाह भी इस साल संभव है, लेकिन स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा क्योंकि स्वास्थ्य में थोड़ा सा उतार चढ़ाव रह सकता है। क्या करेंगे? पूरे साल भर भगवान शनि की अगर उपासना करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत बेहतर होगा। आज की जिज्ञासा ये है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि शनि देव के मंत्र का जप या शनि देव की पूजा घर में नहीं करनी चाहिए। क्या सच है इसका? देखिए, शनिदेव के मंत्र का जप कहीं भी किया जा सकता है। सिर्फ पवित्रता और श्रद्धा के साथ मंत्र का जप करना चाहिए। घर में भी कर सकते हैं, बाहर भी कर सकते हैं। घर में शनिदेव का चित्र या उनकी मूर्ति ये आप स्थापित मत करिएगा। आप मानसिक रूप से उनको याद करके उनका मंत्र जपिए, वही आपके लिए बेहतर होगा। हम आपको बता रहे हैं कि अलग-अलग राशि के लोगों के जीवन में दुर्घटना की कितनी संभावना होती है। आज की गुड लक राशि है मिथुन राशि। सामान्यतः इनको चोट चपेट और दुर्घटनाओं की संभावना कम होती है, एक्सीडेंट प्रोन राशि नहीं है। लेकिन अगर दुर्घटना की संभावना कुंडली में या जीवन में बन गई हो तो नियमित रूप से हनुमान जी की पूजा करें, आप दुर्घटना से बचे रहेंगे। अगर आप सरदर्द से नियमित रूप से परेशान रहते हैं, सर दर्द की समस्या आपको लगातार परेशान करती है, तो क्या करेंगे? अपने हाथों के अंगुलियों के बीच की जगह को हल्के हल्के दबाइए, ऐसा पांच मिनट करिए। दो अंगुलियों के बीच की जो जगह है ये वाली, इसको दबाइए धीरे धीरे लगभग पांच मिनट तक। अगर आप ऐसा करना शुरू कर दें सुबह शाम दोनों समय, तो सरदर्द की समस्या में जल्दी सुधार होगा और सरदर्द में लाभ होना शुरू हो जाएगा।
अगर आप लगातार बीमारियों से परेशान रहते हैं, कोई ना कोई बीमारी आपके साथ हमेशा बनी रहती है, तो किसी अस्पताल में धन का या दवाइयों का दान करें या किसी बीमार आदमी की सेवा सहायता करें, देखभाल करें। ऐसा करने से लगातार बीमार होने की जो टेंडेंसी है वो टेंडेंसी समाप्त हो जाएगी।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।